देखो मेरे पास काफी मेसेज आए कुमट आए कि चाचा जी हित तो वेट बड़ा ज्यादा है और दूसरा जो चर्बी ये वो निल पिगलती गर्मी ज्यादा लगती है वो चीज बता है जो ठंडी भी हो चर्बी को खात्मा करे और वेट का खात्मा करे तो ये देखो ये लेकर आया हूँ और आपको ठंड़क भी होएगी और आपकी चर्बी साथ दिन में पिंगलना शुरू हो जाएगी आपका वेट भी काम हो जाएगा और चेरा गलोज ऐसा करेगा मेरी तरफ से मेरी पाक फौच बहादर भेने और बहादर भाई और मेरे बर्दुग अससलाम अलेकों के फालतु चर्बी जुए आपके जिसम में या पेट में उसको पंगालने के लिए साथ से पहले ये खीरा चाहिए चाच्चु को वीडियो आपने मुकमल देखनी है और इन्शाला ताला अल्ला के फद्लो करम से अगर वीडियो देखोगे और बनाओगे जो आपकी फालतु चर्बी है वो उक्त का खात्मा इसको ये देख सकते हैं इसको छेले लेना है इसके छोटे छोटे आपने टुकडे करने है जैसे चाच्चा आपको बता रहा है आपने ऐसे ही करना है और ये आपने वीडियो मुकमल देखनी है ये अद्रखे ये चाच्चा क्या करता है आपने सिर्फ देखना है छोटा सा इसका डालना है ये देख सकते हैं ये डेलेगा इसको साफ करना है इसको भी जरा जरा बरीज पणकर लेए और इसको खीरे के साथ डालना है यह देखो अद्र ह के टुकड़े और खीरे के टुकड़े यह मुकमल हो गया यह दौरा इस आटी हो गया और यह घरीब चार्चे का डंडा इसको बरीक करना है ये इसको मैं बरीक करें हूँ ये आपने मुकमल देखना है कि चाचा आपके लिए मेनद करता है और आपका काम देखना हूँ ये काम मुकमल हो गया है ये आप देख सकते हैं ये ऐसे बान किया जैसे हलवा होता है तो इसमें एक गिलास ये एक गिलास पानी डालना है ये एक गिलास पानी मैंने डाल दिया ये मैं उस वक्त है का रहे हूँ जा बिजली नहीं होती थी ये देसी टैचे अगर आपके पास जूसर मशीन है जो कहती है मिलक्षे बनता है आपके पास वो है ता आप उसमें कार सकते हैं और घरीब चाचे के पास लेए चाचा आपको देसी टैच से दिखा रहा है और आप मशीन से इसको कह सकते हैं मुकम्मल इसको समझने की कोशिश करें यह देको यह तयारह और दूसरी चाहिएं कि यह एक लीटर पानी यह यह आप देख सकतीय यह एक लीटर पानी में यह देख और इस लेमन को ये देख सकते हैं ये लेमन भी डाल गया और एक लेमन होड इसको क्या करना है ये लेमन के टुकड़े मैंने डाल लिए और ये देख सकते हैं आपने वीडियो मुकमल देखनी है ये छोटा चमच चैवाला और एक चमच शुफाय जीरा ये शुफाय जीरा आगया इसको हमने हल करना है ये तयारे इसको मने हला दिया है एक रात के लिए इसको फ्रेज में रख दें सुबो इसको चांड ले और ये पूल ले इसको वक्फे वक्फे से एक गिलास साथ तो आठ गिलास दिन में इसको इसको इस्तवाल करें और आपको पता चलेगा कि जो मेरी फाल्तु चर्बी है वो पिंग्लना शुरूब हो जाएगी साथ दिन में जो आपका चेरा है अगर आपको टोटका अच्छा लगा है तो चाचे को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अल्ला दीगे बाद